Causes of pica psychological. Now we will discuss about those factors which are psychological in nature और जिसकी वजह से पीका डिसऑर्डर जो है वो ऑब्ज़र्व किया जा सकता है। इसमें बहुत सी डेवलपमेंटल कंडीशंस हैं जिसके अंदर ऑटिज़म है, इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी है, जिसकी वजह से ये कहा जाता है कि पीका डिसऑर्डर डेवलप हो सकता है। ऑटिज़म के अंदर बच्चे की जो सोशल इंटरेक्शन है वो लिमिटेड होती है, उसका आई कांटेक्ट जो है वो डेवलप नहीं होता और वो मोस्टली सेल्फ आइसोलेटेड रहता है और उसका एक अपना वर्ल्ड होता है। अब अपने उस वर्ल्ड के अंदर रहते हुए इट मे पॉसिबल कि चूँकि आमतौर पे ये ऑब्ज़र्व किया गया है कि जो बच्चे पीका के बिहेवियर के अंदर इन्वॉल्व होते हैं वो आमतौर पर अकेले बैठे होते हैं और ना ही उनका मतलब वो इस वक्त उस टाइम पे वो इंटरेक्शन करते हैं जिस वक्त उनका आ, कोई भी उनके सराउंडिंग में नहीं होता। आमतौर पर जो ऑटिस्टिक बच्चे होते हैं वो एक ऐसे ही इन्वायरमेंट में रहते हैं या एक ऐसे वर्ल्ड में रहते हैं जहाँ उनका इंटरेक्शन सोशली किसी के साथ नहीं होता। तो इट मे पॉसिबल कि उस आइसोलेशन के अंदर आ, वो कोई ऐसा बिहेवियर जो है वो डेवलप कर लें जिसमें वो ऐसा सब्सटेंस जो है वो यूज़ करना शुरू कर दें जिसकी किसी किस्म की कोई भी न्यूट्रिशनल बेनिफिट उस बच्चे को नहीं हो रहा। इसके साथ साथ इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी, जैसे हमें पता है कि ऐसे बच्चे जिनकी इंटेलेक्चुअल एबिलिटीज़ जो हैं वो लिमिटेड होती हैं, जिनमें डेवलपमेंटल डिले होता है, जिनकी कॉग्निटिव जो एबिलिटीज़ हैं वो लिमिटेड होती हैं, बहुत हद तक चांसेस हैं क्योंकि वो बच्चे जो हैं उनके अंदर एनालिटिकल पावर नहीं होती, उनकी जो डेवलपमेंट होती है वो एज अप्रोप्रिएट नहीं होती, तो ये में पॉसिबल है कि पीका का जो प्रॉब्लम है उनके अंदर डेवलप हो जाए। इसको आप यूँ समझ सकते हो कि मिसाल के तौर पर एक बच्चा जो है वो डेवलपमेंटली डिले है, उसकी जो मेंटल एज है that is like equivalent to three years, लेकिन जो उसकी फ़िज़िकल एज है या क्रोनोलॉजिकल एज है that is like a eight year. तो इट मे पॉसिबल कि चूँकि उसकी मेंटल एज जो है वो टू इयर्स है, तो उस एज के अंदर आप देखें तो ये बिहेवियर कॉमन होता है। तो ये हो सकता है कि वो बच्चा चूँकि उसकी लिमिटेड कॉग्निटिव एबिलिटीज़ हैं, इस वजह से वो अपनी फ़िज़िकल एज के इन कंपैरिजन जो उसकी मेंटल एज है उसके मुताबिक वो एक्ट कर रहा हो और वो इस तरह का बिहेवियर एग्जिबिट कर रहा हो। तो these can be the possible causes. Then हम हेल्थ कंडीशन की बात करते हैं जिसमें हम शिज़ोफ्रेनिया की बात करते हैं और ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर की बात करते हैं। ये वो वो वाले साइकोलॉजिकल रीजंस हैं जिसकी वजह से भी आ, कोई बच्चा जो है वो पीका का बिहेवियर डेवलप कर सकता है। जिस तरह शिज़ोफ्रेनिया में समटाइम यूँ होता है कि रियलिटी के साथ जो कांटेक्ट है वो ख़त्म हो जाता है। जब रियलिटी के साथ कांटेक्ट ख़त्म हो जाता है तो हो सकता है कोई डिल्यूजनल स्टेट ऐसी हो या हलूसिनेशंस ऐसे हो रहे हों कि जिनकी कमांड्स को फुलफ़िल करने के लिए वो बच्चा जो है आ, वो आ, जो डर्ट है उसको ईट करना शुरू कर दे, ठीक है। तो इस चीज़ को भी आपने देखना है कि जो उसकी मेंटल हेल्थ है या जो मेंटल स्टेट है, क्या वो रियलिटी के साथ इन टच है, कहीं ऐसा तो नहीं है कि उसका ये जो बिहेवियर डर्ट ईटिंग का है वो बिज़ार बिहेवियर है। तो you also need to be monitor that thing. Then obsessive compulsive disorder. जब हम ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर की बात करते हैं तो हमें ये पता है कि बहुत से बिहेवियर ऐसे होते हैं जो कंपल्सिव होते हैं, कंपल्सिव एक्ट होते हैं और एक शख्स वो बार बार करता है, ठीक है। अब जब वो बार बार कर रहा है तो उसकी वजह कुछ भी हो सकती है, हो सकता है उसके जहन में बार बार थॉट आ रहे हों इसलिए वो बार बार वो एक्ट कर रहा हो। तो ये भी हो सकता है कि जो पीका का प्रॉब्लम है वो उस शख्स के अंदर इसलिए आ रहा हो क्योंकि उसके अंदर ऑब्सेशन और कंपल्शन की टेंडेंसीज मौजूद हों। अगर उसके अंदर ऑब्सेशन और कंपल्शन की टेंडेंसीज मौजूद हैं और उसके अंदर किसी किस्म की कोई बायोलॉजिकल डिसफंक्शनिंग नहीं है तो it may possible, biological dysfunctioning से मुराद मेरी यहाँ पर है कि उसके अंदर किसी किस्म की आयरन की डेफिशिएंसी नहीं है, रेड ब्लड सेल्स जो हैं वो कम नहीं है या मिनरल्स कम नहीं है या विटामिन्स कम नहीं है। तो अगर कोई इस किस्म की कंडीशन नहीं है तो फिर इट मे पॉसिबल कि जो उसके सिम्टम्स जो हैं जो अपीयर हो रहे हैं वो ओसीडी की वजह से हो रहे हों या ओसीडी उसके साथ कोमॉर्बिड कर रहा हो। तो you need to be identify the psychological causes जिस वक्त आप पीका डिसऑर्डर को डायग्नोज करें। Thank you.